नारायण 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 नारायण। जय श्री कृष्ण। वाणी भगवान का प्रसाद है जो हमारे यहाँ परिगणित हैं। उन 84 लाख योनियों में केवल मनुष्य ही तो है जो इस प्रकार वाणी का प्रयोग कर सकता है, अर्थकरी वाणी का प्रयोग कर सकता है। अन्य जीव हैं वो ध्वनि का प्रयोग तो करते हैं, सांकेतिक चिन्हों का प्रयोग तो करते हैं, लेकिन वाणी का प्रयोग, सार्थक वाणी का प्रयोग, alankrit वाणी का प्रयोग, भावपूर्ण वाणी का प्रयोग, hitkar वाणी का प्रयोग, mitkar वाणी का प्रयोग, priyakar वाणी का प्रयोग केवल मनुष्य ही कर सकता है। वाणी का प्रभाव बहुत होता है। बहुत से उदाहरण हैं जो केवल एक वाक्य के कारण जीवन परिवर्तन हो गया है। हम लोगों ने इसी संध्या आरती के प्रसंग में अमृतसर जी के सेठ जी का स्मरण किया था, जिसको सफाई करने वाली एक देवी ने सेठ से जब कहा कि सेठ जी एक तरफ हो जाइए, तो यद्यपि उस बहन का तात्पर्य था कि एक तरफ हो जाओ तो मैं सफाई कर लूँ, लेकिन वाणी का ऐसा प्रभाव पड़ा कि सेठ जी तत्काल वहाँ से चले आए झाड़ी में और अद्भुत महापुरुष बने। अनुभवी थे ही। तो वाणी का जीवन को सर्वथा परिवर्तन कर देने का प्रभाव है। हम बद्रीनाथ गए थे तो नाले में पानी वर्षा का ना गया, गाड़ी आगे बढ़ाना मुश्किल था, लेकिन हमारे सरदार जी ड्राइवर थे, उनका नाम था शेर सिंह। तो मैंने उनसे कहा, ओए शेर सिंह, अकलिया सिख 1.25 लाख के बराबर होता है, क्या डर रहा है गीदड़ सिंह की तरह, चल निकाल ले। ओ शेर सिंह पहले कोई गीदड़ सिंह था ऐसा नहीं है, शेर सिंह ही था। लेकिन जब हमने कहा ओए शेर सिंह, तो वो अपना अनुभव किया अपने शेरत्व का, और उसने हिम्मत करके कैसे गाड़ी निकाली है। मैं आज 40 वर्ष के बाद उसको धन्यवाद दे रहा हूँ। पता नहीं कहाँ होगा, हरिद्वार के थे वो। और तो देखा, उनको देखा देखी और भी ड्राइवर सबके सब पार हो गए। वाणी का प्रभाव है। तो इसीलिए हमारे संत कहते हैं वाणी को बहुत संयम पूर्वक प्रयोग करो, विचार पूर्वक प्रयोग करो, इसका दुरुपयोग न करो। बहुत शक्ति होती है वाणी में। जो वाणी का संयम करते हैं उनकी वाणी में सामर्थ्य आ जाता है। ऋषिगण तो ऋषि नाम पुण्यनाद्याना वाचमर्थो न धावती, जो वो कह देंगे वो हो जाता रहा। उसका कारण यह है कि सदैव सत्य का वो प्रयोग करते थे वाणी में। सत्य बोलो लेकिन प्रियकर बोलो, प्रियकर बोलो और hitkar भी बोलो, अहितकर प्रिय नहीं बोलो। ये सब चीजें सावधानी से करना है। अपने से बड़े हों तो उनसे बातचीत करते समय वाणी का स्वर कैसा होना चाहिए, अपने बराबर वाला हो तो उसके संग वाणी का स्वर कैसे होना चाहिए, अपने से कनिष्ठ हो या जिसको आप कनिष्ठ तो कोई नहीं, जिसको आप कनिष्ठ समझते हो उसके साथ वाणी का प्रयोग किस तरह से हो, स्वर कैसा हो, अलग अलग होता है। किसी को आदर करके बोल रहे हो तो वाणी अलग होगी, निंदा कर और अनादर कर रहे हो तो वाणी अलग हो जाएगी। क्रोध इत्यादि में भी प्रभाव पड़ता ही, आप लोग जानते हैं। लेकिन ऐसे समय ही संयम की आवश्यकता है। कई लोग कोई ऐसी बात कह देते हैं कि आर पार हो जाती है। एक बार हमको किसी माँ ने कहा था जब भ्रमण करते थे, maharaj ji तलवार का घाव भर जाता है, वाणी का घाव भरता नहीं है, रिश्ता रहता है जिंदगी भर। तो मैंने कहा मैया जो समझदार होगा, ज्ञानी होगा, उसका रिश्ता हुआ घाव विचार से ठीक हो जाएगा। अब बेचारी गाँव वाली क्या समझूं, हमको मालूम, हमने कहा हमको तो अपना कह ही देना था। रिसने वाले घाव का एकमात्र उपाय विचार है, विवेक, और कोई नहीं है।
क्षमा सबसे बड़ी बात। तो खैर, हम वाणी की बात कह रहे थे। आज हमने पढ़ा था, जब हम अभी केजी में प्रवेश नहीं हुआ था, हमको वैसे ही पढ़ाया जाता था, तो पहाड़े की किताब आती थी, एक आने की आती थी वो, उसमें 2 का 2, 2 दूना 4, 2 3 6, 2 चौको 8, 2 पंचे 10। बाद में जब हम कौन में पढ़े तो 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, 2 3 ज़ा 6 ऐसे पढ़े थे, लेकिन पहले वही पढ़े थे। तो उसमें कुछ दोहे लिखे हुए थे, 2 से लेके 10 तक पहाड़ा है और नीचे 3 से लेकर के और 30 तक है। तो उसमें बीच में जगह में दोहे लिखे होते थे। तो उसका एक दोहा है, कई दोहे हमको अब तक है, वो तो लगभग सभी याद है हमको। तो इसका ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपो शीतल होए। हमारे माता गुरुदेव भगवान ने ही बताया था, या उसी समय घटना है। एक बार एक प्रज्ञा चक्षु महात्मा किसी जंगल में कहीं बैठ करके और भजन कर रहे थे। प्रज्ञा चक्षु उनके नेत्र नहीं थे, तो वो जिनकी आंख नहीं होती उनके कान बहुत तेज हो जाते हैं, वो पदचाप से पहचान लेते कौन आया। हमारे गुरु भाई थे पंडित पूज्य साधुराम शास्त्री जी महाराज, वो तो खांसने से हमारे बाबा साहब पहचान लेते हैं कि कौन खांस रहा है पठानकोट वाले। इन लोगों को कुछ स्पेशल क्वालिटी। तो प्रज्ञा चक्षुओं को पदचाप पता चल जाता है कौन बोल रहा है, कौन खांस रहा है, कैसे कोई चल रहा है, उसका भाव क्या है। तो महात्मा बैठे भजन कर रहे थे, आनंद ले रहे थे अपने स्वरूप का। तो आदमी आता है, ए बाबा जी यहाँ से कुछ लोग गए क्या, अब जाते देखा आपने? तो उसने कहा हाँ सिपाही जी, अभी कुछ देर पहले यहाँ से ये तो नहीं कहा चोर गए हैं, उनका संदिग्ध आचरण वाले कुछ लोग इधर से निकल करके गए हैं, इसी तरफ गए हैं। तो सिपाही उनके पीछे चल दिया। थोड़ी देर बाद आया, ए बाबा इधर से कोई गए हैं क्या, जय श्री कृष्ण, कोई गए हैं? तो प्रज्ञा चक्षु ने कहा कि हाँ दरोगा साहब, इधर से पहले कुछ संदिग्ध चरित्र वाले पुरुष गए हैं, फिर आपके सिपाही साहब आए हैं वो गए हैं, और दरोगा साहब आप आए हैं, इधर गए वो लोग। तो दरोगा साहब उस दिशा में गए। थोड़ी देर बाद एक और व्यक्ति आए, बाबा जी आपसे प्रार्थना है, आप बता दें कि इधर कुछ लोग गए तो नहीं, मैं ढूंढ रहा हूँ। तो उन्होंने कहा मंत्री महोदय, कुछ देर पहले यहाँ से संदिग्ध आचरण वाले लोग गुजरे थे, उसके बाद आपके सिपाही जी आए थे, वो भी इधर ही गए हैं। फिर आपके दरोगा साहब आए थे, दरोगा साहब भी इधर ही गए हैं। अब आप आए मंत्री जी, तो मंत्री जी उधर चले गए। थोड़ी देर बाद एक और आदमी, उसकी वाणी से ही कुछ गरिमा लग रही, तो उधर के, बाबा जी मैं आपके चरणों में प्रणाम करता हूँ, हम थोड़ा कुछ आपको विघ्न करना चाहिए। बोलो बोलो वत्स, इधर से कुछ लोग गए तो नहीं हैं, हमको उनको बारे में जानकारी लेनी है। तो संत ने कहा, राजा साहब थोड़ी देर पहले कुछ संदिग्ध चरित्र वाले लोग इधर से गुजरे थे, उसके थोड़ी देर बाद आपके सिपाही साहब आए थे, सिपाही साहब के बाद दरोगा जी गए, दरोगा जी के जाने के बाद आपके मंत्री महोदय आए थे, वो भी पूछे, वो उधर ही गए हैं। अब महाराजा आप पधारे हैं, हाँ वो लोग इधर गए हैं। तो राजा साहब भी गए और राजा साहब वहाँ गए, फिर सब लोग मिल गए। उन लोगों ने आपस में निर्णय किया, ये तो प्रज्ञाचक्षु दिखाई पड़ते हैं, माने तो कठिन भाषा में कहते अंधे हैं, हम लोग प्रज्ञाचक्षु कहते हैं। तो प्रज्ञाचक्षु माने मतलब ये नहीं के अंदर के ज्ञान के चक्षु खुले, वो प्रज्ञा। तो उन्होंने कहा ये बाबा जी तो प्रज्ञाचक्षु हैं। तो कभी एक चुटकुला हमने सुना था, वो एक अंधा कह रहा था, ए छतरी वाले बाबूजी कुछ अंधे को भी दे जाओ। अब छतरी वाले बाबूजी को बुला रहा है और अंधा अपने आप को कह रहा है, तो ये तो बद तो भी आघात हो गया। जैसे हमारे कहते हैं मेरे मुँह में जीभ है ही नहीं, मैं क्या करूँ। अरे जीभ नहीं बोल कैसे रहे हो? तो खैर, तो ये तो प्रज्ञाचक्षु तो हैं, इन्होंने ये कैसे पहचान लिया कि ये सिपाही है, ये दरोगा है, ये मंत्री है, ये राजा है? तो पता नहीं, किसी परिचय दिया नहीं, और वो हैं अंधे, ये तो ठीक ही बात है, उनको दिख नहीं रहा है। तो बड़ी जिज्ञासा को पता कैसे चल गया, माने अंग्रेजी में कहें डिस्क्रिमिनेट कैसे कर लिया केवल सुन करके। तो सब आ करके प्रणाम करके बैठे, आओ आओ स्वागत है आप लोगों का, आओ आओ राजा साहब, मंत्री जी, दरोगा साहब, सिपहिया सिपाही जी, आओ बैठो।
कोई पानी पानी वानी पियो। नहीं कहा महाराज हम पानी वानी तो पियेंगे ही, आपको बाधा नहीं करेंगे, आपके दर्शन मिल गए यही भाग्य है, लेकिन एक जिज्ञासा है प्रभु, हमको आप अन्यथा मत लेना, हमको आपके पर किसी तरह संदेह नहीं है, जिज्ञासा है, हमको निश्चित रूप से मालूम है कि आप प्रज्ञा चक्षु हैं, माने नकली नहीं बने, हमको मालूम है, आप अन्यथा ना समझें, लेकिन प्रज्ञा चक्षु होते हुए भी आपने ठीक ठीक ये कैसे बता दिया कि ये दरोगा है, ये सिपाही है, ये मंत्री है, और अपने दास को भी आपने ठीक से पहचान लिया। तो संत ने कहा उन प्रज्ञा चक्षु को, राजन, आदमी अपनी वाणी से अपनी औकात बता देता है। जितना बड़ा होगा, जितनी बड़ी औकात का होगा, उसकी वाणी उतनी ही नम्र, जिसको पोलाइट कहते हैं, संक्षिप्त और दूसरे को अनादर करने वाली नहीं होगी। हमारे हनुमान प्रसाद पोदार जी के आज उनका खास नौकर था, उसको भी जी करके बुलाते थे। आदर, क्या फर्क पड़ता है उनको जी कहने में, आत्मा तो उसमें वही है। आज उसका प्रारब्ध हमारी नौकरी में है और हम उसके सेठ हैं, प्रारब्ध होता तो क्या पता हम भी उसको भी आदर देना। तो जो जितना ज़्यादा बड़ा होगा उसकी वाणी उतनी ही संयत, संयमित और मधुर होगी, आदर देने वाली होगी। हमने देखा आपके सिपाही जी की वाणी जिस तरह उन्होंने हमारा संबोधन किया, हम समझ गए किस स्तर का आदमी है। दरोगा साहब उससे थोड़ा अधिक पोलाइट हुए, हम समझ गए कोई अधिकारी हैं, विवेकिया। मंत्री महोदय ने जिस तरह से भाषा का प्रयोग किया, हमने समझ लिया कि मंत्री महोदय हैं। और राजन, आपने जिस तरह से अपनी नम्रता का और शिष्टाचार का परिचय दिया, उससे निश्चित हो गया ये कोई राजवंश का ही है, खानदानी व्यक्ति है। तो वाणी से पता चल जाता है कि कौन किस स्तर का है। हम लोगों को भी वाणी का प्रयोग करते समय सावधान रहना चाहिए। ये प्रभु प्रसाद है, भगवान के प्रसाद का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। हम लोगों को वाणी मिली हुई है, इसलिए हम इसका महत्व नहीं समझते हैं।
जिनके पास वाणी नहीं है उनसे पूछो। रीडर डाइजेस्ट एक पत्रिका है, उसमें एक पत्रकार का लेख आया था। किसी एक्सीडेंट के कारण वो उनका पूरा शरीर जड़ हो गया, केवल पलकें हिलती थी, न पैर हिलते न हाथ हिलते, न मुंह भी नहीं था, इशारा भी नहीं कर सकते हैं। कोई दरवाज़ा खोल के चला जाए, ठंड लगे, वो बेचारे इसको कह भी नहीं सकते दरवाज़ा बंद करके जाना। अब उनको क्या पीड़ा होगी। उन्होंने, उनके समझदार लोगों के साथ रहते थे, आँख के इशारे से इतनी बार करेंगे तो ए, इतनी बार करेंगे बी, ऐसे के सी, कुछ इस प्रकार से आँखों की पुतलियों के संचालन के चिन्ह बना लिए और फिर उसके सहारे उन्होंने एक लेख लिखा है। हम समझ सकते हैं उनकी क्या, वो लेखक थे, बोलने वाले थे, ओरेटर थे, क्या अनुभूति होगी जब वाणी चली जाती है। तो वाणी बहुत मुख्य वस्तु है। बातन हाथी पाइए, बातन हाथी पाए। एक ही बात को किस ढंग से कहोगे वो मधुर हो जाएगी और कटु हो जाएगी। कभी कभी कोई कहने का ढंग भी होता है। एक राजा की कुंडली देखी गई और राजा की कुंडली देख के, गणित देख करके, उनको सब गणित के जानकार थे, उन्होंने बताया कि राजा साहब आपके तो सारे पारिवारिक लोग मर जाएंगे आपके सामने। राजा का मूड खराब हो जाएगा, हटा उनको, निकाल दो। अब जेल में काहे को बंद करने कहता होगा, लेकिन बना देते हैं लोग, जेल बंद करो इनको, जेल में काहे कोई बंद करेगा, लेकिन माने उनका तिरस्कार हुआ। एक समझदार आदमी आया, उसने सोचा कि क्या कारण है राजा सबका तिरस्कार करता है। कुंडली देखी उनकी और कहा, राजा साहब आश्चर्य है, ऐसी कुंडली तभी तक हमने देखी ही नहीं जिंदगी में। और एक भी शब्द असत्य नहीं बोल रहा है ज्योतिषी, ऐसी कुंडली मैंने अभी तक अपने जीवन में देखा, अद्भुत कुंडली है आपकी, क्या आयुष्य है आपकी, आपकी आयु आपके परिवार में हर सदस्य से अधिक है, आप बड़े दीर्घायु हैं।
अब आपकी आयु आपके परिवार के सभी सदस्यों से अधिक है, उसका मतलब क्या हुआ है कि उनकी कम है। उनकी आयु कम है का मतलब क्या है? वो सबके सब हमारे सामने ही मर जाएंगे, लेकिन आपके सामने ही आपके पारिवारिक जन मर जाएंगे, ये कहना और आपकी आयु अपने परिवार के सभी सदस्यों से अधिक है, अंतर कोई नहीं है। लेकिन वाह, मेरी आयु सब अधिक है, ठीक है, इसको एक हाथी इनाम में दिया जाए, तो हाथी उसको इनाम मिल गया। तो कहा गया है बातन हाथी पाइए, बातन हाथी पाए। हाथी पाए माने हाथी के पैर में दबा दिया जाता है, तो दंड भी हो जाता है वाणी के प्रयोग से कभी कभी। और इस ज्योतिषी को हाथी पा गया, हाथी मिल गया, बात सही कही, एक भी चीज असत्य नहीं कही, लेकिन कहने का ढंग ये था। तो हमको याद है, हम 3-4 साल के होंगे कि नहीं होंगे, लगभग इतने ही, हमने पढ़ना थोड़ा जल्दी सीख लिया, 3-4 साल के तो होंगे ही शायद, पता नहीं, लगभग यही उम्र होगी। उस समय हमने ये पढ़ा था, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपो शीतल होए। वाणी का प्रयोग शीतल करने के लिए करो। तुम दूसरे को शीतल कब कर पाओगे? जब पहले आप स्वयं शीतल होगे। बर्फ शीतल होती है तो शरबत को शीतल कर पाती है, अग्नि गर्म होती है तो सूप को गर्म कर पाती है। तो जो तुम दूसरे के साथ करना चाहते हो पहले वो आपको होना पड़ेगा। अगर किसी को तुम जलाना चाहते हो तो पहले तुमको स्वयं जलना पड़ेगा। बिना स्वयं जले हुए दूसरे को जला नहीं सकते हो। दूसरा जले या न जले, आपको तो स्वयं को तो जलना ही पड़ेगा। माचिस की तीली को तो जलना ही जलना है, मोमबत्ती अगरबत्ती जले या न जले। इसी तरह से दूसरे को शीतल करने के लिए अपने आप को शीतल करो। दूसरों को शीतल करने की चेष्टा में अपने अंतरात्मा की शीतलता का आनंद लो। वाणी को ध्यान रखो, ये प्रभु का प्रसाद है, इसका दुरुपयोग नहीं करना है, इसका निरादर नहीं करना है और इसके द्वारा कोई असत प्रयोग भी नहीं करना है। भगवान का प्रसाद मान के, आदर मान करके उसी प्रकार इसका प्रयोग करोगे तो my dear, वाणी के द्वारा ही तो परमात्मा की प्राप्ति होती है। जय श्री कृष्ण।
23 मिनट 50।